Hello friends, in this video I am going to teach you what is the use of CTRL F4 in Microsoft Excel. Let's see, closes the selected workbook window या same as a Ctrl W। तो एक वर्कबुक को क्लोज करने के लिए आप को CTRL F4 या फिर CTRL W press कर सकते हो। मैं यहाँ पे एक नई वर्कबुक ओपन कर लेता हूँ थ्रू CTRL N। CTRL N के थ्रू बुक 3 ओपन हो चुकी है। अगर मैं यहाँ पर CTRL F4 press करता हूँ तो यह वर्कबुक क्लोज हो चुकी है। मैं दोबारा से CTRL N करता हूँ, यहाँ पर वर्कबुक 4 ओपन हो चुकी है। ओके, अब मैं यहाँ से CTRL F4 press करता हूँ तो यह सेव करने के लिए मुझसे पूछ रहा है। तो एक चीज़ आपने देखी, जैसे कि आपने CTRL N press किया और शीट को जस्ट CTRL F4 press कर दिया तो वह क्लोज हो गया और आपसे उससे पूछा भी नहीं कि इसको सेव करें या ना करें। कंप्यूटर बहुत ही स्मार्ट है, क्योंकि उसने नहीं पूछा इसलिए क्योंकि उसकी सीट में कोई भी डाटा नहीं था। सीट 1, सीट 2, सीट 3 कुछ भी डाटा अवेलेबल नहीं था, इसलिए उसने सोचा, उसने आपसे उसने नहीं पूछा कि कोई भी ब्लैंक शीट को सेव करना नहीं चाहेगा। तो कंप्यूटर स्मार्ट वर्क करता है। इसमें हमने कुछ टाइप किया और फिर CTRL F4 किया तो इसे आपसे पूछ रहा है कि do you want to save the changes you want to book 4, उस चेंजेस को आप सेव करना चाहते हैं या नहीं, तो हम नहीं बोलेंगे। तो यह आपकी वर्कबुक डिलीट हो चुकी है। आशा करता हूँ आपको CTRL F4 के बारे में पता चल गया होगा। और ऐसी बहुत सारी शॉर्टकट कीज़ के बारे में जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।